नमस्कार दोस्तों और मेडी अपडेट्स चैनल में अब सबका स्वागत है मैं आपका दोस्त फिराजुरू आपके लिए एक ना टॉपिक लेकर आज दोस्तों हम आपके कैसी चीज के बारें बताएंगे जिसका रुजाना सेवन करने से शरीरिक कमजोरी खतम हो जाएगी चिपचिपा और पानी में घुलने वाला प्रकरतिक गौंद है यह पेड़ से निकलने वाला गौंदा इसका कांटेदार पेड भारत में गरम पत्रीलेक शत्रों पाय जाता है इसकी चाल काटने और ट्यानियों से जो तरल पदार निकलता है वही जमकर सफेद पिला हो जात है यही गौंद कतीरा होता है इसमें भरफूर मात्रा में प्रोटीन और फॉलिक यासीड जैसे पोशक दत्तों पाय जाते हैं जो हमारे श्रीर से जुड़ी के इस मस्यों में भी रात दिलाने मदद करते हैं इसके सेवन करने से गर्मे में लूस से तो बचा जा सकता है साथ हम कई रोगों से निजात पा सकते हैं गौंद कतीरा का उपयोग कई परकार से किया जाता है जैसे दोध आइसक्रीम और शर्बता दिने तो आई दोस्तों जानते हैं इसके सेवन से स्वास्ते कोहनवाल लाव के बारे में अगर हाथों पायरों में जलन हो रही हो तो दो चम स्वास्तों को दूर करती हैं हर रोज सुबह आदा गिलास दूद में गौंद कतीरा और मिश्री डालकर पीन से कमजोरी और तकान से चुटकारा मिलता है माइगरन तकान कमजोरी गर्मी को ज़ए चक्कर आना उल्टी इस समझ में गौंद कतीरा बहुत फायदेमंद है गौ जाना गले पर लेप करने से यह पूरी तरह से ठी हो जाता है यह मुह के अलसर को ठीक करने में भी मदद करता है जिन लोग को पसीना ज्यादा आता हो उने गौंद कतिरा के सेवन करने से या समसिब दूर हो जाती है दोस्तों यह आपको पंसारी के दुकार बड़ी आसानी से म वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिल सके अब अपनी दोस्त को इजाज़े दे जैफर मिलते अगले वीडियो में अगने topic के साथ तब तक के लिए नमस्कार